हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हो सभी लोग। आज हम इस वीडियो में हमारा इंग्लिश का चैप्टर 1.3 जिसका नाम है in time of silver rain, इसके हम क्वेश्चन आंसर करेंगे। ठीक है, ये हमारी पोएम जो है इसका हम क्वेश्चन आंसर आज करने वाले हैं। इसके लिए आप वीडियो आखिर तक ज़रूर देखना। तो इसमें देखो सबसे पहले आपको दिया क्या दिया गया है, मीनिंग्स। इसमें फर्स्ट क्या है, स्प्रिंग। क्या ये एक सीज़न है, ठीक है। स्प्रिंग सीज़न को देखो हम पतझड़ का मौसम भी बोलते हैं, ठीक है। अब आगे चलते हैं, सेकंड क्या है, पुट फोर्थ मतलब कि टू ब्रिंग आउट, ठीक है। बीनीथ मतलब क्या था, अंडर मतलब नीचे आप बोल सकते हो, ओके। फोर्थ क्या है, जॉय मतलब क्या है, हैप्पीनेस, खुशी। फोर्थ मतलब क्या है, अवे फॉरवर्ड, ठीक है। आप बोल सकते हो दूर या तो आगे। अब देखो आपको सिक्स में क्या दिया गया है, स्प्रेड मतलब कि डिस्पर्सेस वाइडली स्कैटर्स मतलब कि जो फैला हुआ है, ठीक है। सेवन है सिल्कन मतलब लाइक सिल्क मतलब जो रेशम जैसा हो, ओके। अब देखो क्वेश्चन नंबर टू में आपको क्या है, find the pairs of rhyming words used at the end of the lines in the poem. देखो हमें क्या करना है, राइमिंग वर्ड्स लिखना है जो हमारे हर जो पोएम है हमारे पोएम के हर लाइन के एंड में जो आ रही है, ठीक है, उसको हमें लिखना है। तो पहला देखो क्या है, रेन अगेन, ये राइमिंग वर्ड। राइमिंग वर्ड होता क्या है आपको तो पता है ना, मुझे बताने की ज़रूरत नहीं है, फिर भी चलो मैं एक बार बता देता हूँ। राइमिंग वर्ड मतलब जिनका मीनिंग भले से अलग हो लेकिन साउंड जो आवाज़ आ रही है सेम सेम आती हो। जैसे देखो रेन अगेन सेम सेम आवाज़ आ रही है ना। अब देखो अगेन, प्लेन, हेड्स, स्प्रेड्स, तो देखो मीनिंग भले से अलग हो। देखो रेन का मीनिंग होता है बारिश, अगेन मतलब वापस या फिर से, तो देखो मीनिंग अलग है लेकिन आवाज़ सेम आ रही है, ठीक है। फोर्थ क्या, wing, wings, sings, cry, sky, to, new. तो देखो इस तरीके से आपको राइमिंग वर्ड्स लिखने हैं। अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री में क्या है आपको, if if you were to draw a landscape on the basis of this poem, what elements will you show in it, what colours will you use. क्या बोल रहे हैं कि अगर आपको एक लैंडस्केप ड्रॉ करने के लिए बोला जाए, मतलब कि एक समझ लो सीनरी अगर आपको ड्रॉ करने के लिए बोला जाए तो आप कैसे ड्रॉ करोगे और क्या एलिमेंट्स जो उसमें है, क्या उसमें क्या आप शो करोगे। तो आप कैसे लिखोगे, if I were to draw a landscape on the basis of this poem I would show the following. क्या बोले, अगर मैं एक लैंडस्केप बनाऊंगा ये पोएम के हिसाब से तो मैं ये सब उसमें दिखाऊंगा। द अर्थ मतलब कि हमारी धरती, रेन बारिश, ग्रास घास, फ्लावर्स मतलब फूल, बटरफ्लाइज मतलब तितली, रेनबो मतलब इंद्रधनुष, ट्रीज मतलब पेड़, रोड मतलब सड़कें, बॉयज़ एंड गर्ल्स मतलब बच्चे और बच्चियाँ। I would use all the colours in my paint box, और मैं मेरे पेंट बॉक्स में जितने कलर सबको यूज़ करके ये लैंडस्केप बनाऊंगा या बनाऊंगी, ठीक है।
अब क्वेश्चन नंबर फोर में क्या है देखो आपको, fill in the blanks, fill in the following blanks with reference to the poem. क्या बोल रहे कि यहाँ पे देखो हमें अलग अलग देखो ब्लैंक दिए गए हैं, जो अंडरलाइन है ना नहीं दिया रहेगा आपको एग्जाम में, इसको ब्लैंक फिल करना है, ठीक है, फिल करके आपको लिखना है। एक और बात देखो, ये सब जो मैं आपको दे रहा हूँ ना, ये हमारा जो मार्जिन क्वेश्चन है, जो चैप्टर के आजू बाजू में नहीं क्वेश्चन दिए गए रहते हैं, वो मैं सब आपको करा रहा हूँ। फिर इंग्लिश वर्कशॉप है ना, हम आगे जाके करेंगे, ओके। एंड में मैंने आपको इंग्लिश वर्कशॉप भी कराया है, पहले जो आपके टेक्स्ट बुक के आजू बाजू क्वेश्चन दिए गए हैं चैप्टर के, वो मैं करा रहा हूँ, क्लियर। देखो इसमें क्या बोला है, in the time of rain when spring and life are new, यहाँ पे आपको न्यू लिखना है। The butterflies lift silken wings to catch rainbow cry and trees put forth new leaves to sing in joy beneath the sky as passing boys and girls to go singing down the roadway. देखो यहाँ पे हमें फिल क्या करना है, new silken rainbow new passing go, ये आपको वर्ड्स नहीं दिए रहेंगे, आपको फिल करना है, ठीक है। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फाइव पर। क्या दिया गया क्वेश्चन नंबर फाइव पर, is the poet talking about heavy rains in the rainy season और rain that has come after a long time. क्या बोले कि जो पोएट है इस पोएम में, क्या वो रेनी सीजन में जो बहुत ज़्यादा बारिश हो रही है उसके बारे में बात कर रहे हैं या उस बारिश की बात कर रहे हैं जो बहुत समय बाद हो रही हो, ठीक है। तो आंसर क्या है, the poet is talking about rain that has come after a long time, मतलब कि जो पोएट है वो उस बारिश की बात कर रहे हैं जो बहुत समय बाद हो रही है, ठीक है। अब सिक्स में क्या है, are the boys and girls happy that it is raining. क्या बोल रहे हैं कि जो बच्चे और बच्चे क्या वो खुश हैं बारिश से, तब क्या लिखोगे, यस दे आर हैप्पी, हाँ वो हैप्पी है, वो खुश हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सेवन पे क्या है देखो, talk about your favourite season. क्या बोले आप अपने पसंदीदा जो मौसम है, जो सीजन है उसके बारे में बात करो। तो आप कैसे लिखोगे, my favourite season is winter as with the cold that it brings. क्या बोल रहे हैं कि मेरा फेवरेट सीजन जो मौसम है वो विंटर है, ठंड का मौसम है, क्योंकि उसके साथ ठंड आती है। It also brings an opportunity to sit by the fireplace and read my favourite book. क्या बोल रहे हैं कि और ये जो सीज़न है, जो विंटर सीज़न है, ये मुझे एक अपॉर्चुनिटी देता है, एक मौका देता है कि मैं आग जला के वहाँ पर बैठकर अपनी फेवरेट बुक पढ़ पाऊँ। The snow clad landscape look divine and radiate peace. क्या बोल रहे हैं कि जो लैंडस्केप है जहाँ पे देखो बर्फ़ गिरी रहती है, तो क्या बोल रहे हैं वो एकदम बहुत ज़्यादा डिवाइन, मतलब बहुत ज़्यादा पीसफुल, बहुत ज़्यादा शांति उसमें लगती है उसको देखकर, ठीक है। What a pleasure it is to eat in this season. क्या बोल रहे हैं कि इस सीज़न में खाना बहुत ज़्यादा अच्छा लगता है, बहुत ज़्यादा मज़ा आता है। Keeping myself warm under the under the quilt and sharing roasted peanuts with my siblings is a pastime that brings immense joy. क्या बोल रहे हैं कि अपने आप को गर्म रखना कंबल के अंदर और जो भुने हुए पीनट्स रहते जो रहते जो मूंगफली रहती है उसको खाना अपने भाई बहन के साथ, ये मेरा एक बहुत ही फेवरेट फेवरेट पास टाइम है विंटर सीज़न के समय, जो मैं बहुत ज़्यादा इंजॉय करता हूँ, जिससे मुझे बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है, ठीक है। ये इनका फेवरेट सीज़न है। ओके, अब आगे चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट पर। क्या है? Find an example of alliteration from the poem. क्या बोल रहे हैं कि हमें पोएम से एक एलिट्रेशन ढूंढना है। देखो एलिट्रेशन क्या होता है? एलिट्रेशन मतलब कि एक पोएम की लाइन रहेगी, ठीक है, एक या दो लाइन, उसमें ना एक लेटर, वर्ड नहीं लेटर बार बार रिपीट होगा। तो देखो इसमें एलिट्रेशन क्या है, ग्रीन ग्रासेस ग्रो, तो देखो जी जी जी, ये लेटर देखो तीन तीन बार आया, तो ये हो गया एलिट्रेशन, क्योंकि इसमें जी आ रहा है, एक लेटर, ठीक है, वर्ड नहीं, एक लेटर रिपीट हो रहा है। अब आगे क्या है, find some more examples of alliteration. क्या बोले, और एग्जाम्पल एलिट्रेशन के लिखो। तो देखो यहाँ पर है a load of learning lumbering his head, तो देखो लोड लर्निंग लंबरिंग, देखो एल एल रिपीट हो रहा है इस तरीके से। अब क्या है आगे दूसरा तीन बोला है हमें लिखने के लिए, सब मोर बोला है, हम तीन लिखते हैं। I spent a sleepless silent night surrounded by worries. देखो यहाँ पे एस एस लेटर रिपीट हो रहा है, ठीक है। As a strong man struggling with the storms of fate, तो यहाँ पे देखो एस एस रिपीट हो रहा है। तो इस तरीके से एलिट्रेशन आपको ढूंढ के लिखना है। अब क्वेश्चन नंबर टेन में देखते हैं क्या है। Name and explain the figure of speech in the following lines. क्या बोले हमें, यहाँ पे देखो फिगर ऑफ स्पीच दिया गया है, हमें पता करना है कौन सी ये फिगर ऑफ स्पीच है और एक्सप्लेन करना है। तो क्या है पहला, and over all the plain the wonder spreads. क्या बोल रहे हैं कि पूरे प्लेन, पूरे मैदान में जो वंडर है, जो एक अजूबा है, मतलब कि हरियाली, ये सब का फैल जाता है। तो इस, ये कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है, इन्वर्जन। क्या है, the word order has been changed, the correct order, order is and the wonder spreads all over the plain. क्या बोल रहे हैं, ये इन्वर्जन है, क्योंकि जो ये ऑर्डर का वर्ड है ना वो चेंज हो गया है। ये इस तरीके से नहीं रहना चाहिए and over all the plain the wonder spreads, ऐसे नहीं, and the wonder spreads all over the plains, ठीक है। जब वर्ड्स जो जंबल हो जाएंगे तो उसको हम बोलते हैं इन्वर्जन, उसको वो सही से नहीं प्लेस किए रहेंगे वो वर्ड्स। क्लियर। अब चलते हैं सेकंड पे। सेकंड में देखो क्या दिया गया है, of life of life of life. ये कौन सी है फिगर ऑफ स्पीच? ये तो एकदम सिंपल है, जहाँ पे अगर एक वर्ड बार बार आ रहा है, दो बार रिपीट हुआ है, तीन बार या चार बार, उसको हम रिपीटेशन बोलते हैं। यहाँ पे देखो of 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 life life life, तीन तीन बार रिपीट हुआ है। तो वर्ड क्या है, the words of life are repeated thrice for better poetic effect, ठीक है। थर्ड क्या है, and flowers lift their heads. क्या बोले कि जो फ्लावर्स है, जो फूल है, वो अपना सर उठाते हैं। तो ये कौन सी फिगर ऑफ स्पीच है? ये पर्सोनिफिकेशन है। पर्सोनिफिकेशन में क्या होता है, अगर किसी चीज़ को ह्यूमन क्वालिटी, इंसान की कोई क्वालिटी दी गई हो, तो क्या यहाँ पे फ्लावर, क्या फ्लावर अपना सर उठा सकते हैं? ये तो इंसान कर सकते हैं, नहीं उठा सकते ना, ये लिविंग थिंग कर सकते हैं। क्या है, the flowers are given the human quality of lifting their heads. क्या बोले हैं, इनको ह्यूमन क्वालिटी दी गई है उनका सर उठाने का, ठीक है। क्या फ्लावर जब चाहे अपने सर इसे ऊपर नीचे कर सकते हैं? नहीं, उनका तो सर ही नहीं होता पहली बात, ठीक है। चलते अब आगे।
फोर्थ में आपको क्या दिया गया है? The butterflies lift silken wings to catch a rainbow cry. तो देखो ये कौन सा है? ये भी पर्सोनिफिकेशन है। क्यों? क्योंकि the butterflies are given the human quality of catching. क्या बटरफ्लाई किसी चीज़ को इंसान के जैसे जाकर पकड़ सकते हैं क्या? नहीं। तो इसके लिए बटरफ्लाई को क्या बोला गया कि वो अपने विंग्स उठाते हैं रेनबो को पकड़ने के लिए, तो ऐसा वो नहीं कर सकते, ऐसा इंसान की क्वालिटी है। अब आगे क्या है? And trees put forth new leaves to sing in joy beneath the sky. अब देखो यहाँ पे क्या बोले कि जो पेड़ रहते हैं वो अपने नए पत्तों को आगे करते हैं ताकि वो आसमान के नीचे खुशियों से गा सके। तो ये क्या है? पर्सोनिफिकेशन। क्यों? क्योंकि देखो पत्तियाँ क्या गा सकती है? नहीं गा सकती है, तो इसके लिए leaves are given the human quality of singing for a better poetic effect. बोल रहे हैं कि जो लीव्स है, जो पत्तियाँ हैं, उनको इंसान की खूबी दी गई है गाने वाली, वो गा नहीं सकते, इंसान सिर्फ गा सकते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है देखो, as down the roadway passing boys and girls go singing too. क्या बोल रहे हैं कि जो रास्ते पर जाते हुए बच्चे बच्चे जो है वो भी गाते हुए जाते हैं। तो क्या है? इन्वर्जन है। The word order has been changed. यहाँ पे भी देखो वर्ड्स को ठीक से अरेंज नहीं किया गया। The correct word order is as passing boys and girls to go singing down the roadway, इस तरीके से लिखना रहेगा। क्लियर? चलते हैं अब अगले, आगे अगले क्वेश्चन पे। आंसर द फॉलोइंग क्वेश्चन। यहाँ पे हमें कुछ क्वेश्चंस के आंसर देना है। पहला क्या है? What is the poem about? बोले कि जो पोएम है वो किसके बारे में है? आंसर क्या है? The poem is about the changes that takes place in nature at the onset of spring. क्या बोले कि ये पोएम जो है वो इसके बारे में है, जब जो स्प्रिंग का मौसम आता है उस समय क्या चेंजेस होते हैं उसके बारे में, स्पेशली व्हेन इट रेन्स, खासकर जब बारिश होने लगती है। It also talks about the joy that spring brings along with it. ये और उसके बारे में बात करता है जो स्प्रिंग अपने साथ जॉय, जो खुशियाँ लाती है, ठीक है, ये मौसम जो लाता है। अब आगे क्या है सेकंड पर, what do the boys and girls do in happiness. क्या बोल रहे हैं कि जो बच्चे और बच्चे हैं वो खुश होकर क्या कर रहे हैं पोएम में। The boys and girls sing in happiness as they pass down the roadway. क्या बोल रहे हैं, जो बच्चे और बच्चियाँ हैं वो खुशी से आ, क्या करते हैं, आ, गाने लग, गाने लगते हैं, हाँ गाने लगते हैं जब वो रास्ते से गुजरते हुए जाते हैं, ठीक है। थर्ड क्या है, which elements of nature are mentioned in the given extract. क्या बोले ये जो पोएम है इसमें कौन कौन से एलिमेंट नेचर के दिए गए। तो आंसर क्या है, the elements of nature that are mentioned in the given extract are grass, घास मतलब ट्रीज मतलब पेड़, बटरफ्लाई मतलब तितली, रेनबो मतलब इंद्रधनुष, स्काई एंड फ्लावर्स मतलब आसमान और फूल। ये नेचर के एलिमेंट जो प्रकृति के एलिमेंट है उनका यहाँ पे मेंशन किया गया है। फोर्थ क्या है, why do the butterflies lift their silver wings. क्या बोल रहे हैं कि जो बटरफ्लाइज है, जो तितली है, वो अपने सिल्वर विंग्स जो है वो क्यों उठाते हैं। तो आंसर क्या है, butterflies lift their silver wings to catch a rainbow. क्या बोल रहे हैं कि जो बटरफ्लाई है वो अपने जो सिल्वर विंग है वो उठाते हैं रेनबो को कैच करने के लिए, इंद्रधनुष को पकड़ने के लिए। फिफ्थ क्या है, which line in the poem tells us that spring season has just begun. क्या बोल रहे हैं, कौन सी लाइन पोएम की बता रही है कि स्प्रिंग सीजन शुरू हो गया है? तो आंसर क्या है, the line, the line in time of silver rain when springs and life are new tells us that the spring season has just begun. क्या बोले, ये जो लाइन है कि in the time of silver rain when spring and life are new, ये हमें बता दिया कि स्प्रिंग सीजन शुरू हो गया है। ठीक है, अब क्वेश्चन नंबर सिक्स में क्या है देखो, यहाँ पे आपको है who go singing down the roadway. क्या बोले, कौन रोड रास्ते पर से गाते हुए जा रहा है? तो क्या है, the boys and girls go singing down the roadway, मतलब कि जो ये बच्चे और बच्चियाँ ये गाते हुए रोड से जाते हैं। सेवन क्या, describe in your own words what happens during the time of silver rain. क्या बोल रहे हैं कि आप अपने ओन वर्ड्स में एक्सप्लेन करो कि जब सिल्वर रेन, जब बारिश का समय रहता है तो क्या-क्या होता है। तो आप आंसर में क्या लिखोगे, during the time of silver rain the face of earth completely changes. क्या बोल रहे हैं कि जब बारिश होती है उस समय जो अर्थ का जो फेस है, मतलब कि जैसे जैसी अर्थ दिखती है वो कम्प्लीटली चेंज हो जाती है। The earth puts forth new life, green grasses are seen on the surface. क्या बोल रहे हैं कि जो अर्थ है, धरती है, वहाँ पर नई नई लाइफ आ जाती है, वहाँ पर हमें घास, हरी भरी घास ऐसे सब देखने को मिलता है। The flowers lift their heads in happiness, और जो फ्लावर्स है वो अपना सर खुशियों से, खुशी से उठा लेते हैं। The butterflies lift their silky wings and trees put forth new leaves, और जो बटरफ्लाई, जो तितलियाँ है वो अपने जो रेशमी पंख है वो उठा लेते हैं और जो पेड़ है वो अपने पत्तियों को आगे रखते हैं। The boys and girls are happy and go around singing, और जो लड़के, जो बच्चे और बच्चियाँ हैं वो गाते हुए वहाँ से रोड से जाते हैं एकदम खुशियों से। Thus everywhere we can see new life. इस तरीके से हम हर जगह एक नया जीवन देख सकते हैं जब बारिश होती है तब। ठीक है, तो यहाँ पर देखो हमारा जो चैप्टर है 1.3 जो पोएम है, इसके मैंने क्वेश्चन आंसर आपको सारे दे दिए हैं। आई होप आपको अच्छे से समझा होगा, आप इसको अच्छे से पढ़ लो, लर्न कर लो। ठीक है, तो अभी हम मिलेंगे अगले वीडियो में। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो आप इस वीडियो को लाइक करो, अपने सभी दोस्तों के साथ शेयर करो। Thank you.